डियर स्टूडेंट्स, आज का हमारा टॉपिक है कठोर संविधान के गुण, मेरिट्स ऑफ रिजिड CONSTITUTION। कठोर संविधान वे होते हैं जिन्हें एक विशिष्ट संस्था द्वारा बनाया जाता है, जिनकी स्थिति साधारण कानूनों से उच्चतर होती है, जिनमें खास पद्धति से ही परिवर्तन किया जा सकता है। वे अनम्य और अपरिवर्तनशील होते हैं, उन्हें दृढ़ संविधान कहा जाता है। ऑस्ट्रेलिया का संविधान 1901 से 1935 तक केवल तीन बार संशोधन हुआ। यद्यपि इसमें संशोधन करने के लिए संसद में बावन विधेयक पेश हुए थे। संविधान बनाने वालों ने संविधान में परिवर्तन करने की प्रणाली तय कर रखी थी। उसे साफ मालूम पड़ता है कि वे नहीं चाहते थे कि बात बात में संविधान में बदलाव आए। उनका विश्वास था कि संविधान के साथ बहुत जल्दी जल्दी दखलंदाजी नहीं की जाए। आजकल लचीले संविधान की तरफ अधिक झुकाव है ताकि आगे चलकर भावी पीढ़ियाँ अपनी आवश्यकता अनुसार संविधान में संशोधन कर सके और अपने को बेबस न पाए। तो अब आता है कठोर संविधान के गुण, मेरिट्स। कठोर संविधान स्पष्ट और निश्चित होते हैं। कठोर संविधान स्पष्ट होता है, इसकी प्रत्येक धारा या अनुच्छेद स्पष्ट होता है। सरकार का कोई भी अंग अपनी मनमानी नहीं कर सकता है। शक्तियाँ और अधिकार स्पष्ट होने के कारण किसी भी प्रकार के विवाद की संभावना नहीं के बराबर होती है। फिर आता है सरकार निरंकुश नहीं बन सकती, सरकार तानाशाह नहीं बन सकती, क्योंकि उसके सभी अधिकार और शक्तियाँ संविधान में लिखित और स्पष्ट रूप से लिखित होते हैं। वह अपनी शक्तियों को बढ़ा नहीं सकती है। अगला पॉइंट है लोगों के अधिकार सुरक्षित रहते हैं। कठोर संविधान ये भी बहुत बड़ा योगदान देता है, बहुत बड़ा फायदा होता है कि इसमें नागरिकों के अधिकार सुरक्षित हैं। शासक दल अपनी स्वेच्छा से संविधान में संशोधन नहीं कर सकता। संयुक्त राज्य अमेरिका का संविधान कठोर है, इसलिए 1940 से 45 के दौरान जब अमेरिका द्वितीय विश्व युद्ध की आग में तप रहा था तो भी संविधान में संशोधन नहीं कर सकता और राष्ट्रपति के चुनाव करवाने पड़े। संघात्मक शासन प्रणाली के लिए उपयुक्त। कठोर संविधान जो होता है वो संघात्मक शासन प्रणाली के लिए उपयुक्त होता है। संघात्मक शासन प्रणाली में दोहरी शासन प्रणाली पाई जाती है। केंद्र और राज्यों में शक्तियों के विभाजन के विषय में साधारणतः विवाद होते रहते हैं। कठोर संविधान में शक्तियों का विभाजन होने के कारण आपसी विवादों को टाला जा सकता है, घटाया जा सकता है। Thank you.